नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। पश्चिम बंगाल दौरे के बाद केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah असम के दो दिवसीय दौरे पर हैं और इस दौरान असम में himanta biswa sarma सरकार के एक साल पूरा होने पर जनता को संबोधित करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने एक बार फिर mamata banerjee सरकार पर निशाना साधा, तो वहीं असम के मुख्यमंत्री himanta biswa sarma की तारीफ की, उनकी नेतृत्व की तारीफ केंद्रीय गृह मंत्री की ओर से कही गई है। Amit Shah ने इस जनसभा को संबोधित करते हुए ये कहा कि असम की बीजेपी सरकार यानी himanta biswa sarma की सरकार ने सीएपीएफ के साथ मिलकर केंद्र सरकार की मदद से राज्य में घुसपैठ के खिलाफ एक अभेद्य दीवार बनाने का काम किया है। केंद्र की Modi सरकार पश्चिम बंगाल और असम दोनों राज्यों में घुसपैठ को रोकने की हर मुमकिन कोशिश कर रही है। पश्चिम बंगाल में जहां Trinamool Congress का साथ उन्हें नहीं मिल रहा है, जहां mamata banerjee इस पूरे मामले में केंद्र सरकार को सहयोग नहीं कर रही है और कहीं ना कहीं घुसपैठ को रोकने में पूरी तरीके से विफल हो रही है, तो वहीं असम की himanta biswa sarma सरकार घुसपैठ को रोकने की कोशिश कर रही है। अ, himanta biswa sarma सरकार घुसपैठ के खिलाफ भारत सरकार की नीति के साथ चट्टान की तरह खड़ी है। ये बड़ी बात केंद्रीय गृह मंत्री की ओर से कही गई है। यानी जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि पश्चिम बंगाल में जो लगातार बांग्लादेश से पश्चिम बंगाल में घुसपैठ हो रही है, जिस तरीके से ये अवैध तरीके से घुसपैठिए लगातार पश्चिम बंगाल में दस्तक दे रहे हैं, अ, जिस तरीके से rohingya लगातार वहां आकर बस रहे हैं, उसको लेकर केंद्र सरकार हालांकि एक्शन मोड में है, लेकिन बावजूद इसके, अ, Trinamool Congress और mamata banerjee सरकार का कोई सहयोग देखने को नहीं मिल रहा है। बजाय इसके केंद्र सरकार ने जो रणनीति इस पूरे घुसपैठियों को रोकने के लिए बनाई है, यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस का जो दायरा है, जो बॉर्डर एरिया है, वहां 50 किलोमीटर तक उसे बढ़ा दिया गया है। यानी, अ, जो बॉर्डर एरिया है वहां से 50 किलोमीटर तक, अ, बीएसएफ का क्षेत्र होगा। बीएसएफ को तमाम ताकतें दी गई हैं, लेकिन इस पर भी mamata banerjee बौखलाई हुई हैं और बीएसएफ की ही निगरानी करने के आदेश उन्होंने अपने पुलिस अधिकारियों को दे दिए हैं। तो इस तरीके से लगातार mamata banerjee और केंद्र सरकार के बीच, अ, टकराव की स्थिति लगातार देखने को मिली है। तो लगातार केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah भी पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee और Trinamool Congress सरकार पर हमलावर हैं।
आपको ये बता दें कि Amit Shah इससे पहले पश्चिम बंगाल के दौरे पर थे और अब वो असम के दो दिवसीय दौरे पर हैं और अपने पहले दिन इस दौरे की शुरुआत उन्होंने भारत बांग्लादेश सीमा की यात्रा के साथ की, जहां उन्होंने सीमा सुरक्षा प्रणाली की समीक्षा की, जहां उन्होंने कहा कि चुनाव के दौरान हमने असम के लोगों से भी वादा किया था कि हम राज्य में घुसपैठ रोकेंगे। मैंने बांग्लादेश सीमा का दौरा किया। आंकड़े ये बताते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की छह साल के शासन के दौरान असम में घुसपैठ पर काफी हद तक काबू पा लिया गया है और यह लगभग ना के बराबर है। यानी साफ तौर पर उन्होंने इस बात का उल्लेख किया कि एक तरफ mamata banerjee की सरकार है, एक तरफ मुख्यमंत्री mamata banerjee है जो इस पूरे घुसपैठ को रोकने में नाकामयाब साबित हो रही है, तो वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री himanta biswa sarma हैं जिनका एक्शन साफ तौर पर अब घुसपैठियों पर कहीं ना कहीं असर डाल रहा है। और अब नतीजे ये हैं कि असम के बजाय अब पश्चिम बंगाल में घुसपैठिए जो है वो घुसपैठ का रास्ता चुन रहे हैं, जिसे mamata banerjee पूरी तरीके से रोकने में विफल साबित हो रही है। आपको ये भी बताते हैं कि इससे पहले जब पश्चिम बंगाल Amit Shah गए थे तो उस दौरान उन्होंने एक जनसभा को संबोधित करते हुए पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee पर जमकर हमला बोला था। उन्होंने कहा था कि मां माटी मानुस का नारा देने वाली ममता को बंगाल की जनता ने तीन बार कुर्सी पर बैठाया। सोचा था कि वो सुधर जाएंगी, लेकिन स्थिति नहीं बदली, ये साफ तौर पर केंद्रीय गृह मंत्री की ओर से कहा गया। साथ ही केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने यह भी कहा कि जब तक ममता दीदी बंगाल की जनता पर अत्याचार, भ्रष्टाचार, कटमनी, सिंडिकेट का राज खत्म नहीं करेगी, तब तक बीजेपी अपनी लड़ाई ऐसे ही पश्चिम बंगाल में जारी रखेगी। Amit Shah ने कहा कि चुनाव के बाद बंगाल में जो हिंसा हुई उसके बाद ह्यूमन राइट्स कमीशन ने भी ये माना है कि बंगाल में कानून का राज नहीं है, बल्कि बंगाल में जो राज कर रहा है उसका ही कानून है। यानी mamata banerjee का अपना एक अलग, अलग कानून चल रहा है। जिस तरीके से वहां हिंसा पीड़ितों को न्याय नहीं मिल रहा है, वहां हर रोज हत्याएं हो रही हैं, वहां हर रोज इस तरीके के मर्डर के मामले सामने आ रहे हैं, जहां खासतौर पर बीजेपी कार्यकर्ताओं को या बीजेपी के लोगों को टारगेट किया जा रहा है। तो साफ तौर पर तमाम बातों का जिक्र केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah की ओर से करते हुए पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee पर हमला बोला गया। वहीं आपको बता दें, जो नागरिकता संशोधन कानून को लेकर लगातार mamata banerjee पश्चिम बंगाल की जनता के बीच भ्रम फैला रही हैं और कहीं न कहीं जिस तरीके से बड़े पैमाने पर वहां घुसपैठियों को लगातार बसाया जा रहा है, वोट बैंक की राजनीति करने के लिए, तुष्टिकरण की राजनीति के लिए लगातार mamata banerjee पश्चिम बंगाल में ये करती आई हैं और उस पर भी साफ तौर पर mamata banerjee को चेतावनी देते हुए केंद्रीय गृह मंत्री ने ये कहा है कि mamata banerjee और TMC ये कान खोलकर सुन ले कि सीएए वास्तविकता है, था और रहेगा। बंगाल से घुसपैठ खत्म हम करेंगे। और साथ ही ये भी कहा कि कोरोना की लहर खत्म होने के बाद सीएए को लागू किया जाएगा। जो बात mamata banerjee और TMC की ओर से लगातार कही जाती है, ये अफवाह एक तरीके से फैलाई जाती है कि सीएए जमीन पर लागू नहीं होगा, लेकिन साफ तौर पर केंद्रीय गृह मंत्री की ओर से कहा गया है कि सीएए को हम लागू करके रहेंगे, ये साफ तौर पर उनकी तरफ से कहा गया। तो कुल मिलाकर पश्चिम बंगाल और असम एक दूसरे से सटे हुए ये राज्य हैं और इन राज्यों में किस तरीके से सरकार जो आ, काम कर रही है, एक तरफ TMC की सरकार पश्चिम बंगाल में है जहां तीसरी बार सत्ता पर मुख्यमंत्री mamata banerjee काबिज हो चुकी हैं, लेकिन किस तरीके से वहां लगातार कानून व्यवस्था चरमराई हुई है, किस तरीके से घुसपैठिए लगातार बांग्लादेश से घुसपैठ कर रहे हैं पश्चिम बंगाल के रास्ते और देश के तमाम अलग अलग राज्यों में पहुंच रहे हैं। हालांकि केंद्र ने इसके लिए रणनीति भी तैयार की है, जहां बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस का दायरा बढ़ाया गया है, लेकिन इस पर भी mamata banerjee भड़की हुई हैं और बजाय इसके वो बीएसएफ पर ही कई बड़े आरोप लगा रही हैं। वो कह रही हैं कि तस्करी के नाम पर लोगों की हत्याएं बीएसएफ कर रही है। इतने गंभीर आरोप उनकी तरफ से हाल ही में लगाए गए थे, जहां उन्होंने ये कहा था कि बीएसएफ जो है मनमानी कर रही है, बीएसएफ वहां लोगों को मारपीट उनके साथ कर रही है और पुलिस अधिकारियों को ये निर्देश mamata banerjee की ओर से दिए गए थे कि वो बीएसएफ पर निगरानी बनाए रखें, 50 किलोमीटर का जो दायरा उन्हें दिया गया है वहां तक वो दाखिल ना हो पाए। ये तमाम चीजें उनकी तरफ से कही गई थी। इन तमाम बातों से ये साफ तौर पर लगता है कि कहीं ना कहीं mamata banerjee का जो एम है, mamata banerjee का जो उद्देश्य है, वो दरअसल घुसपैठ खत्म करना नहीं है, बल्कि कहीं ना कहीं rohingya और घुसपैठियों को देश में बसाकर kolkata की, पश्चिम बंगाल की कहीं ना कहीं एक दिशा बदलने का काम mamata banerjee कर रही हैं। और किस तरीके से वो लगातार बीएसएफ या केंद्रीय सुरक्षा बलों पर भी हमलावर नजर आई हैं, ये हमने लगातार चुनावों में देखा है। और यही वजह है कि लगातार पश्चिम बंगाल सरकार यानी मुख्यमंत्री mamata banerjee और केंद्र सरकार के बीच टकराव ही देखने को मिला है। लेकिन असम जब से himanta biswa sarma की सरकार आई है, मुख्यमंत्री himanta biswa sarma बने हैं, उसके बाद से हम देख रहे हैं कि किस तरीके से मुख्यमंत्री का फुल एक्शन जो है वो असम में देखने को मिल रहा है, जहां rohingya और घुसपैठियों को साफ तौर पर जो है चिन्हित किया जा रहा है और उन्हें वहां से बाहर निकालने की कोशिश में लगातार himanta biswa sarma सरकार है। केंद्र सरकार के हर एक्शन पर वो जवाब दे रही है, हर एक्शन पर वो केंद्र के साथ है। यही वजह है कि केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने ये बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा है कि हम बंगाल में भी घुसपैठ रोकने का प्रयास कर रहे हैं और असम में भी कर रहे हैं, लेकिन बंगाल में हमें कोई समर्थन नहीं मिलता, बहुत सफलता नहीं मिलती। असम सरकार घुसपैठ के खिलाफ चट्टान की तरह खड़ी है। ये गुवाहाटी में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah की ओर से बड़ी बात कही गई। असम सरकार भारत सरकार का समर्थन कर रही है, इसके कारण असम की सीमाओं से घुसपैठ को रोकने के लिए हमें बहुत बड़ा फायदा मिला है। यानी असम से अब घुसपैठ का जो रास्ता है वो पूरी तरीके से बंद हो चुका है। जिस तरीके से himanta biswa sarma की सरकार वहां फुल एक्शन में है इन घुसपैठियों के खिलाफ, लेकिन वहीं पंजाब जहां आम आदमी पार्टी सत्ता में है, वहीं पश्चिम बंगाल जहां mamata banerjee सत्ता में हैं और कहीं ना कहीं ये जो विपक्षी दल हैं ये जिस तरीके की राजनीति कर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि एक तरफ आम आदमी पार्टी जो ना सिर्फ पंजाब में बीएसएफ का दायरा बढ़ाने से भड़की, बल्कि इसके अलावा राजधानी दिल्ली में भी किस तरीके से घुसपैठियों का समर्थन कर रही है। बांग्लादेशी जो अवैध तरीके से हिंदुस्तान में रह रहे हैं उन्हें बाकायदा तमाम राशन से लेकर वित्तीय सहायता जो है आम आदमी पार्टी की ओर से दी जा रही है। तो वहीं दूसरी तरफ पश्चिम बंगाल में mamata banerjee सरकार है जो तुष्टिकरण की राजनीति करने के लिए लगातार इन घुसपैठियों को सहारा दे रही है और यही वजह है कि बीएसएफ का दायरा बढ़ाने से भी भड़की हुई हैं और यही वजह है कि केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने एक बार फिर असम पहुंचकर जहां himanta biswa sarma सरकार की तारीफ की, तो वहीं अब mamata banerjee सरकार पर यह बड़ा हमला बोला है, जहां उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि घुसपैठ को रोकने में mamata banerjee नाकामयाब साबित हो रही हैं और केंद्र का भी वो सहयोग नहीं कर रही हैं। पश्चिम बंगाल में घुसपैठ रोकने के लिए mamata banerjee कुछ भी नहीं कर रही हैं, ये साफ तौर पर केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah की ओर से कहा गया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।